नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हम लोगों के इस यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। और हम लोग अर्थशास्त्र से पढ़ रहे हैं उसके दूसरे अध्याय का, जो कि मॉड्यूल वन में आता है, उसके दूसरे अध्याय मानवीय आवश्यकताएं का पहला भाग पिछले वीडियो में पढ़ा था। आज हम लोग इसके दूसरे भाग को पढ़ेंगे। तो दूसरे भाग को पढ़ने से पहले हम लोग पुनर्कथन कर लेते हैं, मतलब एक बार दोहरा लेते हैं कि हमने क्या-क्या पिछले वीडियो में पढ़ा था। हम लोगों ने पढ़ा था कि आवश्यकताओं का अर्थ क्या होता है। तो जैसा कि आप लोगों ने को बताया पहले भी, आवश्यकताएं ऐसी इच्छाएं जिनको पूरा करने के लिए व्यक्ति के पास धन होता है और साथ में उसको पाने की, उसको खर्च करने की या उसको प्राप्त करने की तत्परता होती है, तब वो इच्छा एक आवश्यकता में परिवर्तित हो जाती है। इसमें हमने एक कई उदाहरण भी लिए थे। इसके पश्चात है आवश्यकताओं का उदय तथा प्रसार। तो इसमें हमने पढ़ा था कि आवश्यकताएं कैसे उत्पन्न होती हैं और कैसे धीरे-धीरे समय के साथ उसमें प्रसार होता है, कैसे वो बढ़ती जाती हैं। इसके पश्चात है आवश्यकताओं की तुष्टि। तो हमने देखा था कि आवश्यकताओं की तुष्टि कैसे की जाती है, जैसे कि आवश्यकताओं की तुष्टि विभिन्न वस्तुओं या सेवाओं द्वारा की जाती है। तो हो सकता है कि एक आवश्यकता की तुष्टि के लिए आपको किसी वस्तु की आवश्यकता पड़े या फिर किसी सेवा की आवश्यकता पड़े। अभी जो आप जो वस्तुएं और सेवाएं हैं, ये सारी की सारी संसाधनों की मदद से उत्पादित की जाती हैं या जिन इनका उत्पादन संसाधनों की मदद से किया जाता है। संसाधन, चार प्रकार के संसाधन हमने पढ़े थे, जिसमें कि भूमि, धन या पूंजी, श्रम या लेबर और उद्यम, ये चारों संसाधन सम्मिलित थे। इसके पश्चात है हमने जो लास्ट टॉपिक पढ़ा था वो था संसाधन आवश्यकताओं की तुष्टि कैसे करते हैं। तो आपने देखा था, उसमें भी आपको उदाहरण की सहायता से समझाया गया था कि किस प्रकार से, जैसे कोई किसान है, वो जो तीनों जो संसाधन हैं, भूमि, पूंजी और श्रम, इन तीनों को एक साथ मिला के, इन तीनों का के सम, को समन्वय में ला के और आपके लिए अनाज का उत्पादन करता है और आपके भोजन की आवश्यकता की पूर्ति या तुष्टि करता है। तो आगे बढ़ते हैं। आज का जो है, जो पहला टॉपिक हम पढ़ेंगे, पहला जो बिंदु पढ़ेंगे वो है आवश्यकताओं की विशेषताएं। तो इसके अंदर हम जानेंगे कि आवश्यकताओं की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, किस-किस प्रकार से आवश्यकताओं को की हम विशेषताएं देख सकते हैं। तो सबसे पहली जो विशेषता है आवश्यकता की वो है कि आवश्यकताएं असीमित हैं। इसमें एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री हुए हैं मार्शल, उनके द्वारा कहा गया है कि जो मानव की आवश्यकताएं होती हैं वो संख्या में अनंत होती हैं, मतलब उनकी गिनती नहीं कर सकते आप, इतने प्रकार की आवश्यकताएं आदमी को हो सकती हैं।
और उनके अनेक स्वरूप हैं, वो अलग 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 रूप में विद्यमान हैं या मिलती हैं। जब एक आवश्यकता की पूर्ति होती है या एक आवश्यकता की आदमी पूर्ति कर लेता है तो दूसरी आवश्यकता जन्म ले लेती है। जैसे कि मान लीजिए किसी व्यक्ति के पास, कोई गरीब व्यक्ति है, उसके पास घर में पंखा नहीं है और वो गर्मी में उस पंखे के नीचे, पंखे का उपयोग नहीं कर पाता है। तो अगर उसको पंखा मिल जाता है, या क्योंकि पंखे की उसको आवश्यकता है, तो पंखा मिलते ही उसके मन में अब अगली आवश्यकता जन्म लेती है, वो है कूलर की, कि किस तरीके से कूलर आ जाए। और जब कूलर भी अगर वो ले ले तो उसको फिर अगली आवश्यकता जो पड़ेगी वो पड़ेगी एयर कंडीशनर की। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो आवश्यकताओं का जो चक्र है, जब जो आवश्यकताओं का एक साइकिल बन जाता है, नई नई आवश्यकताएं जन्म लेती रहती हैं, वो पूरे जीवन चलता रहता है, वो कभी खत्म नहीं होता है। तो इस प्रकार हमारी जो आवश्यकताएं होती हैं वो कभी समाप्त नहीं होती हैं, अतः वो असीमित हैं, उनकी कोई सीमा नहीं है। दूसरी जो विशेषता है वह है कि किसी एक आवश्यकता की तुष्टि संभव है। तो किसी एक समय में हम लोग अगर एक, एक आवश्यकता पर विचार करें तो उसकी तुष्टि संभव होती है, उसको आप पूरा कर सकते हो। होता क्या है कि जो भी कोई आवश्यकता होती है उसकी भी एक सीमा होती है, एक लिमिट होती है। अपने आप में आवश्यकताएं तो असीमित हैं, लेकिन एक किसी एक आवश्यकता की एक सीमा होती है कि अगर आपने, जैसे मान लीजिए आपको, आपको आप प्यासे हैं तो आपको पानी की आवश्यकता है। अब आपने पानी पी लिया, आपने एक गिलास पानी पिया, आपने दो गिलास पानी पिया, आपने तीन गिलास पानी पिया, तो होगा क्या कि दो तीन पानी के जब गिलास आप पी लेंगे तो आपकी प्यास बुझ जाएगी या आपकी आवश्यकता की तुष्टि हो जाएगी, और उसके पश्चात उस समय उसे पी, पानी पीने का आपको मन नहीं करेगा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि किसी एक आवश्यकता की तुष्टि संभव है। इसके पश्चात है कि कुछ आवश्यकताएं बार-बार अनुभव होती हैं। तो कई आवश्यकताएं ऐसी होती हैं, जैसे अभी हमने पानी की बात करी कि अभी हम तीन चार गिलास पानी पी के इस समय तो अपनी प्यास बुझा लेंगे या इस समय जो हमारी आवश्यकता है उसकी तुष्टि कर लेंगे, परंतु कुछ समय पश्चात वो आवश्यकता दोबारा उत्पन्न हो जाएगी। ये रहा कि कुछ आवश्यकताएं हमको बार-बार अनुभव होती हैं। तो ऐसी आवश्यकताएं भूख, प्यास, ये ऐसी आवश्यकताएं हैं जिनकी जो कि बार-बार आपको अनुभव हो सकती हैं या बार-बार आपको लग सकती हैं, इनकी आवश्यकता आपको हो सकती है। अगला है आवश्यकताओं की विविधतापूर्ण प्रकृति। तो होता क्या है कि आवश्यकताओं को, जैसे कि हमने पढ़ा अभी तक कि आवश्यकताएं परिवर्तित होती हैं। तो आवश्यकताएं परिवर्तित होती हैं किस चीज़ के साथ परिवर्तित होती हैं? समय के साथ परिवर्तित होती हैं, स्थान के साथ और व्यक्ति के साथ। जैसा जिस हिसाब से आदमी का व्यवहार है या आदमी सोचता है उस प्रकार से उसकी आवश्यकता होती है। तो जिस प्रकार से जैसे अभी तक जब ये जब तक ये कोविड बीमारी नहीं आई थी जो अभी चल रही है कोविड नाइन्टीन, इससे पहले हमको इसके लिए किसी दवाई की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन जैसे ही ये बीमारी आई हमको एक आवश्यकता हो गई कि इसके लिए दवाई होनी चाहिए जिस पे कि काम चल रहा है।
तो दवाओं की आवश्यकता हमें कब होती है? जब हम बीमार होते हैं या जब हम किसी बीमारी से लड़ रहे होते हैं। इसके बाद ऐसे ही आप देखते होंगे बर्फ़, जैसे आप आइसक्रीम खाते होंगे तो आइसक्रीम की आवश्यकता आपको कब होती है? केवल गर्मियों में होती है। हो सकता है छोटी मोटी लोगों, कुछ लोगों को व्यक्ति के अनुसार कुछ लोगों कुछ लोग को जाड़े में भी आइसक्रीम की आवश्यकता होती होगी, लेकिन अधिकतर जो लोग हैं उनको गर्मी में आवश्यकता होती है। ऐसे ही जो पहाड़ी इलाके हैं, जो पहाड़, जो पहाड़ी क्षेत्र हैं, वहाँ पर लोगों को पूरे साल गर्म कपड़ों की आवश्यकता होती है, जबकि जो जो मैदानी इलाके हैं या जो गर्म इलाके हैं वहाँ पर केवल जाड़ों में ही आपको गर्म कपड़ों की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार से स्थान के साथ आवश्यकता का परिवर्तन हो गया। तो कह सकते हैं कि जो चीज़ें या जब समय, स्थान या व्यक्ति चेंज होते हैं तो उसके हिसाब से आवश्यकता भी परिवर्तित होती है। तो ये आवश्यकता की विविधतापूर्ण प्रकृति को दिखलाता है। इसके पश्चात है वर्तमान आवश्यकताएं भावी आवश्यकताओं से महत्वपूर्ण होती हैं। वर्तमान आवश्यकताएं जो आपको जो ज़रूरतें आपकी अभी हैं, इस समय हैं, वो जो भविष्य की ज़रूरतें हैं उनसे अधिक महत्वपूर्ण आपके लिए होंगी। जैसे कि आपकी किताब में एक उदाहरण दिया है कि मान लीजिए आप अपने बच्चे के लिए, अगर कोई एक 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 पिता अपने बच्चे के लिए की पढ़ाई के लिए धन रखेगा या फिर अपने भविष्य के लिए धन रखेगा, बहुत ही आसान सी बात है कि वो अपने जो बच्चा है उसके भव, उसके वर्तमान के लिए पैसा खर्च करेगा इस समय, और अपने जो जो वृद्धावस्था है उसके लिए पैसा नहीं खर्च करेगा, क्योंकि उसके लिए अभी जो वर्तमान की आवश्यकता है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उसके बच्चे का भविष्य ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उसके बच्चे की शिक्षा की व्यवस्था ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो जो अभी की आवश्यकताएं हैं वो जो आने वाली आवश्यकताएं हैं उससे अधिक महत्वपूर्ण होती हैं। अब इसलिए भी महत्वपूर्ण होती हैं क्योंकि आदमी भविष्य की आवश्यकता को इतनी चिंता नहीं करता है। अब क्यों नहीं करता है? क्योंकि भविष्य तो अनिश्चित होता है, क्या पता क्या हुआ आगे जाके। तो इस प्रकार से जो वर्तमान आवश्यकताएं होती हैं वो भावी आवश्यकताओं से ज़्यादा जरूरी होती हैं। जो लास्ट बिंदु है वो है आवश्यकताओं में विकास के साथ परिवर्तन और विस्तार होता है। तो होता क्या है, ये ये चीज़ हम अभी आगे भी एक टॉपिक में पढ़ेंगे कि कैसे कैसे जो विकास होता है उसके साथ आवश्यकताएं परिवर्तित होती हैं और उनमें लगातार एक विस्तार होता है या एक इंक्रीज होती है, बढ़ती जाती हैं वो। तो अब हम अगले बिंदु पर चलते हैं जो कि है आर्थिक तथा गैर आर्थिक आवश्यकताएं। तो आर्थिक आवश्यकताएं, आर्थिक मतलब जिसमें धन का इस्तेमाल हो, जो भी जो कि धन से संबंधित हो, और गैर आर्थिक मतलब जिसमें धन धन आवश्यक ना हो। तो इसी आधार पर इन दोनों आवश्यकताओं को बांटा गया है। तो पहले हम पढ़ते हैं आर्थिक आवश्यकताएं। आर्थिक आवश्यकताएं वो आवश्यकताएं हैं जो कि ऐसी वस्तुओं या सेवाओं के द्वारा पूरी की जा सकती हैं जिनके लिए आपको धन का व्यय करना पड़ता है, जिनके लिए आपको धन खर्च करना पड़ता है। जैसे कि कोई भी वस्तु आप, जैसे कि आपको मान लीजिए आइसक्रीम खाने का मन है, तो आप आइसक्रीम की जो आवश्यकता है आपको उसकी पूर्ति कुछ पैसा आप दुकानदार को देंगे और आइसक्रीम उसे ला के खा लेंगे। तो ये इस प्रकार की जिनकी पूर्ति बाजार से कीमत चुकाकर लाई गई वस्तुओं अथवा सेवाओं से होती है, वो सारी जो आवश्यकताएं हैं वो आर्थिक आवश्यकताएं कहलाती हैं। इसी प्रकार से गैर आर्थिक आवश्यकताएं। अब गैर आर्थिक आवश्यकताएं क्या होती हैं? ऑब्वियस सी बात है, जो जैसा आप पढ़ रहे हैं, गैर आर्थिक मतलब जिसमें पैसे की आवश्यकता ना हो या जिसमें पैसे का इन्वॉल्वमेंट या जिसमें पैसा सम्मिलित ना हो। तो इसके अंदर क्या है, तो इनकी पूर्ति क्या होती है, आवश्यक इनकी पूर्ति हेतु आवश्यक जो वस्तुएं होती हैं या सेवाएं होती हैं वो बिना बाजार से खरीदारी किए ही मिल जाती हैं। अब आप खुद समझ सकते हैं कैसी आवश्यकताएं, जैसे आपको पानी की प्यास है तो पानी आपको घर पर बिना बाजार से खरीदे ही मिल जाएगा। अब हो सकता है आप अगर आरओ का पानी पीते होंगे तब वो एक आर्थिक आवश्यकता में चेंज हो जाएगी। क्यों क्यों हो जाएगी? क्योंकि आपको आरओ के पानी की आवश्यकता है। आरओ का पानी आप आरओ से लेंगे जिसके लिए कि आप कुछ पैसा खर्च करेंगे उस मशीन के अंदर। जो आरओ मशीन होती है वैसा तो है नहीं कि फ्री में आपको पानी दे रही है, उसके अंदर उसकी कार्टेज वगैरह चेंज करते हैं। तो यही अगर पानी आप बिना आरओ का पीते हैं या वैसे ही जो मिल जाता है तो वो एक गैर आर्थिक आवश्यकता है। इसी प्रकार से आप सांस लेने के लिए हवा लेते हैं तो वो एक गैर आर्थिक आवश्यकता है, क्योंकि आपको प्रकृति से बहुत हवा है, आप ले सकते हैं। तो ये आर्थिक और गैर आर्थिक आवश्यकताएं हुई। अब मैंने एक चित्र के माध्यम से समझाया है आपको, इसमें आप देख सकते हैं कि ये कई सारी क्रियाएं इसमें आपको दिखाई गई हैं। तो ये ये क्रियाएं जो जैसे ये आदमी कपड़े धो रहा है अपने, ये खाना बना रहा है, ये ये अपना कूड़ा खुद साफ करके फेंक रही है, ये अपने पेड़ों में पानी दे रहे हैं, तो ये सारी जो क्रियाएं आवश्यकताएं हैं, जैसे कि आप कह सकते हो कि आपको साफ कपड़े पहनने की आवश्यकता है या आपको खाने की आवश्यकता है या फिर आपको घर साफ रखने की आवश्यकता है, तो ये सारी की सारी जो आवश्यकताएं हैं ये आर्थिक और गैर आर्थिक दोनों हो सकती हैं। अब कैसे हो सकती हैं दोनों? अगर आप मान लीजिए साफ कपड़े पहनने की आपको आवश्यकता है और आप अपने कपड़े खुद धो रहे हैं तो तो वो एक आर्थिक एक गैर आर्थिक आवश्यकता है, क्योंकि उसमें आप किसी कहीं पे पैसा खर्च नहीं कर रहे हैं, आप खुद ही उसको धो ले रहे हैं, किसी किसी की सेवा नहीं ले रहे हैं। अब अगर आप इसी कपड़ों को अगर कि बाहर धुलवाएं, किसी लॉन्ड्री में धुलवाएं या किसी जो ड्राई क्लीनर होते हैं उनके यहाँ धुलवाएं, तो वो आपसे पैसा चार्ज करेंगे उस सेवा के बदले, तो तब वो आपकी आवश्यकता एक आर्थिक आवश्यकता में परिवर्तित हो जाएगी। इसी प्रकार से खाना आप खुद ना बना के किसी और से बनवाएं, कोई खाने बनाने वाला रख लें, तब भी आपकी जो आर्थिक जो गैर आर्थिक आवश्यकता है वो आर्थिक आवश्यकता में परिवर्तित हो जाएगी। तो अब हम अगले बिंदु की ओर बढ़ते हैं, जो कि है आवश्यकताओं में विकास के साथ परिवर्तन और विस्तार होता है। तो ये हमने पहले भी पिछले जो इसी का जो पहला भाग था उसमें भी देखा था कि जैसे जैसे विकास होता है, जैसे जैसे आदमी ग्रो करता है, चीज़ें चेंज होती हैं आसपास में उसके समाज में, तो उसकी आवश्यकता परिवर्तित होती है और विस्तारित भी होती है। जैसे कि आदमी जब भूतकाल था, जब बहुत पुरानी बातें हैं, तब वो झोपड़ी में रहता था या गुफा में रहता था और आग भी सिंपली आग जला के उसको सेकता था। इसके बाद धीरे धीरे समय के साथ परिवर्तन हुआ और उसने कुछ दीवारें सी खड़ी की और उस पर एक डाला, छत डाला। तो और फिर इसी प्रकार से कुछ खाने पीने का सामान भी पका रहा है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे चीज़ें चेंज हुई और उसको बड़े मकान की आवश्यकता पड़ी। और ऐसे ही अब ये वर्तमान का मकान दिखाया गया है जिसमें कि जो कि और भव्य है। तो अब भव्यता की तरफ बढ़ रहे हैं। तो धीरे धीरे जो आदमी के जो रहने की है उसको उसको सिर्फ एक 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 चार दीवारें जिसको बोलते हैं वो चाहिए थी, वो धीरे धीरे अब और मतलब विशाल होती जा रही है जो उसकी आवश्यकता है। उसको सिर्फ अब केवल रहने के लिए घर नहीं चाहिए, उसको इस्तेमाल करने के लिए, उसको एक लग्जरियस लाइफ, एक विलासितापूर्ण जीवन जीने के लिए घर। इसके पश्चात ऐसे ही हम जब शुरू हुए, जब हमारा वाहनों का जो जो एक सफ़र है या जो एक यात्रा है वो शुरू हुई, तो वो वो शुरू हुई एक घोड़ा गाड़ी से, जो कि धीरे धीरे जिसके की शेप में या जिसके आकार में परिवर्तन हुआ। उसके बाद जो पहली कार आई, उसके बाद फिर उस कार में इम्प्रूवमेंट होते होते आज हम सुपर कार्स या फिर ऐसी बैटरी वाली कार या मतलब अनेकों प्रकार की कारों का इस्तेमाल अपने जो हमारी एक एक आवश्यकता है इधर से उधर जाने की या कम्यूट करने की, उसमें यूज़ कर रहे हैं परिवहन के लिए। तो आप देख सकते हैं कि आवश्यकताओं में क्या होता है, विकास, जैसे जैसे आदमी विकास की, जैसे जैसे आपके समाज में विकास होता है, आपका आर्थिक विकास होता है समाज का, उसके साथ साथ आपकी जो आवश्यकताएं हैं उसमें परिवर्तन और विस्तार होता जाता है। जो टॉपिक है वो है आवश्यकताओं को सीमित रखने का भारतीय दर्शन। अब इससे क्या मतलब है, आवश्यकताओं को सीमित रखने से क्या मतलब है? आपको पता है कि आवश्यकताएं असीमित होती हैं, हमने भी पढ़ा। तो होता क्या है, आवश्यकताएं असीमित होती हैं। अब आपको हमने पहले बताया कि आवश्यकताओं की पूर्ति कैसे की जाती है। आवश्यकताओं की पूर्ति की जाती है संसाधनों से, जो कि दुर्लभ है। संसाधन दुर्लभ हैं, आवश्यकताएं अनंत हैं। तो अब ऐसा तो संभव नहीं कि सारी आवश्यकताओं की पूर्ति आप कर पाएं, क्योंकि उतने संसाधन ही नहीं है उन आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए। तो होगा क्या, अगर आप आवश्यकताएं नित नई आवश्यकताओं के साथ आते रहेंगे तो आप उनको पूरा नहीं कर पाएंगे। आप पूरा नहीं कर पाएंगे क्योंकि सीमित संसाधन है। जब पूरा नहीं कर पाएंगे तो आपको एक एक अंदरूनी असंतोष होगा, आप संतुष्ट नहीं हो पाएंगे और आप परेशान रहेंगे।
तो भारतीय जो परंपरा है, भारतीय लोग जो पुराने हमारे विचारक रहे, जो दार्शनिक रहे, उन्होंने कहा क्योंकि आप संसाधन को अनंत नहीं कर सकते तो अच्छा ये है कि आप आवश्यकताओं को अनंत से कम कर दें, सीमित कर दें, उनको कम करें अपनी आवश्यकताओं को। तो आवश्यकताओं को सीमित करेंगे तो आपको परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं होगी। जब आपकी आवश्यकता नहीं है, ज़्यादा नहीं है, तो आपको उसको पूरा करने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार से आप संतोषपूर्ण जीवन व्यतीत कर पाएंगे। भारतीय विचारक जो रहे उन्होंने हमेशा कहा कि जो आवश्यकताएं हैं उनको सीमित रखने में, कैसा रखने में? सीमित। तो उनको सीमित रखने में से ही जीवन में संतोष और सुख, सुख की वृद्धि होती है। जब आप अपनी आवश्यकताओं को सीमित रखेंगे तभी आप अपने जीवन में संतोषपूर्ण तरीके से और सुखी जीवन व्यतीत कर पाएंगे। इसी प्रकार हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने भी इस बात को उठाया। उन्होंने हमेशा लोगों से कहा कि अपनी आवश्यकताएं सीमित रखें, और उनका कहने का मकसद इसलिए भी था क्योंकि अगर आप आवश्यकताएं सीमित रहे रखेंगे तब आपका जीवन संतोषमय बनेगा, और जब संतोषमय बनेगा तो संतोष की वजह से ही आप अगर गलत तरीकों का यूज़ करेंगे संसाधन पाने के लिए तो आप उससे बच पाएंगे, मतलब आप गलत रास्ते पर नहीं जाएंगे अगर आपकी आवश्यकताएं सीमित हों। तो इस प्रकार उन्होंने गलत तरीकों से अपनी असीमित असीमित आवश्यकताओं को पूरा करने से रोकने के लिए कहा कि अपनी आवश्यकताएं सीमित रखो, बजाय इसके कि आप गलत तरीकों से संसाधन प्राप्त करो और अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करो। आपने कई बार देखा होगा कि लोग किसी किसी अच्छी चीज़ को पाने के लिए कहीं कुछ गलत काम करते हैं, कोई चोरी करता है। तो इस सब से बचने के लिए ज़रूरी है कि अपनी आवश्यकताएं सीमित रखें। अब यही बात हम एक हल्के फुल्के से उसमें बताता हूँ कि ये बात धीरे धीरे जब पुराने से लेके आज तक भी ये बात, इस बात पे हमारे समाज में जोर दिया जाता है, कहा जाता है कि अपनी आवश्यकताओं को सीमित रखनी चाहिए। अब एक बहुत मशहूर हिंदी चलचित्र है या एक फिल्म है, इसका कि एक डायलॉग मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरी ज़रूरतें कम हैं इसीलिए मेरे ज़मीर में दम है। तो ये आप खुद समझ गए होंगे किस किस मूवी से है। तो इसमें भी यही कहा गया है कि अगर ज़रूरतें कम होंगी तभी आदमी के ज़मीर में दम होगा, मतलब वो कोई गलत काम नहीं कर। तो आज के लिए मुझे लगता है इतना ही। हम लोगों ने अर्थशास्त्र का जो दूसरा अध्याय है वो समाप्त कर लिया है। अब हम अर्थशास्त्र के तीसरे अध्याय के लिए आगे बढ़ेंगे और एक बार जब ये पूरा मॉड्यूल खत्म हो जाएगा तो उसके बाद फिर हम जो उसके जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उसके विषय में चर्चा करेंगे। हम ऐसा नहीं, महत्वपूर्ण प्रश्न भी इसके अंदर देखेंगे, जो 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 इन जो इस पूरे मॉड्यूल के जो महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उसके बारे में एक बार दोबारा से पुनरावृत्ति करेंगे। आशा करता हूँ कि आप लोगों को चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर नहीं समझ में आती हैं, कुछ भी आपको शंका है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। और हाँ, हो सके तो आप उस मूवी का नाम भी डालिएगा जिस मूवी का नाम का डायलॉग मैंने आपको लास्ट में बताया। तो धन्यवाद।